अमित कलेक्शन जहां मिलेगी आपको शांदार कपड़ों की अनुपम शंकला जीन शेट से लेकर अंडर गार्मेंट्स था हमारा पता है मैयूर होटल के सामने लिंक रोट सागर प्रदेश के बैतुल में डायल हंडर के पाइलिट ने मानवता की मिसाल पेस की और खुद की जान को जोकिम में डाल कर एक बे जुवान पक्षी की जान को बचाया कुए में तीन दिन से मोर फसा था जिसे निकालने के लिए 100 डायल का ड्राइबर कुए में उतरा और मोर को सुरक्षित बाहर निकाला बैतूल के मुल्ताइथाना छेती की डायल 100 को संबार को सचिन बाइडी निवासी सांडिया ने सूचना दी कि उनके खेत इस्थित कुए में तीन दिन से एक मोर गिरा हुआ है इस पर 100 डायल के टीम वाकी के लिए रवाना हुई और बड़ी मसकत के बार डायल 100 की पाइलेट पंकस जहारे रस्षि के सहारी कुए मोतरे और राश्ट्री पक्षी मोर को किसी तरह नियंतित किया और रस्षि से बाढ़ा उनकी मदद कर रहे आरक्षक संजय ने सुरक्षित तरीके से रस्षि को उपर कीचा इस तरह इन दोनों की प्रयासों से मोर की जान बस सकी मोर को सुरक्षित बाहर निकालने के बार उसे बंद बाग मुलताई के कर्मचारियों को सौप गया है इस कार्ड को लेकर 100 डायल के स्टाफ की लोग सरहायना कर रहे है मुलताई SGOP नमरता सौंधिया का कहना है कि 100 डायल के स्टाफ ने अच्छा कार्ड किया है और इसके लिए उन्हें पुरुसकरत करने के लिए बरस चाथिकारियों को पत्र लिखेंगे जिससे उनका उत्सा बर्दन होगा और इसी तरह बहर लोगों की मदद करते रहेंगे गाह से सूचना प्राप्त हुई थी 100 डायल को कि मोर का जो मोर है वो तीन दिन से कुए में फसा हुआ है तो इस सूचना पर 100 डायल रवाना हुई थी और 100 डायल के ड्राइवर और जो समय ड्यूटी दौरान आरक्षक थे उनके प्रयास से उस मोर को बड़ी मशक्कत के बाद कुए से बाहर निकाला गया जिसमें 100 डायल के ड्राइवर को नीचे उतरना पड़ा कुए में और उसमें कुए में उतरके उस मेरी है परशो की जान बचाए जो बहुत ही सराहनिय का रहा है पुलिस इसको प्रोशकत करेंगी बिल्कुल सर इसके प्रोशाहन के लिए मैं तदकाल है श्रीमान पुलिस दिक्षक महुदय को इन्हें प्रोशाहित किया जाए इस विशर में हमें लिखित आवे दंदू ही बैतूल से महिस्चन देल सागर टीवी न्यूज जो आए एक बार वो आए बार बार जी हाँ अमित कालेक्शन एक बार सिवा का अपसर जरूर दे हमारा पता है अमित कालेक्शन मयूर होटल के सामने लिंक रोट सागर मध्यप्रदेश हमारा नमबर है 88890227749302314729 एक बार याजिये नहीं हमार पार बार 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 वो आए पसके सामने